जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। 6 मई को है नारद जयंती, यानी कि वो दिन जिस दिन नारद जी प्रकट हुए थे। तो आज की जो कथा हम लेकर के आए हैं वो विष्णु जी की माया यानी कि नारद के स्त्री बनने की कथा है। एक बार ऐसा हुआ कि नारद मुनि ने विष्णु से हाथ जोड़कर प्रभु से पूछा कि प्रभु ये माया क्या है, मुझे समझाइए। भगवान विष्णु ने कहा कि माया बहुत जटिल चीज है, इसे तुम ना जानो तो ही बेहतर होगा। लेकिन नारद मुनि की उत्सुकता इतनी तेज थी कि वो मानने को तैयार ही नहीं थे। हाथ जोड़कर अनुनय विनय करने लगे। नारद के बार-बार निवेदन करने पर भक्त वत्सल भगवान विष्णु मान गए और उन्होंने कहा कि चलो तुमको बताता हूँ कि माया क्या है। फिर विष्णु नारद जी को लेकर कन्नौज के पास एक सरोवर के निकट पहुंचे और बोले कि हे नारद, इस सरोवर में स्नान करो। स्नान करने से तुमको पता चल जाएगा कि माया क्या है। नारद मुनि एक हठी बालक की भांति मन की मुराद पूरी होने पर प्रसन्न होते हुए सरोवर में उतर गए। विष्णु की माया का खेल शुरू हुआ और शुरू हुआ चमत्कार। जैसे ही नारद मुनि पानी में डुबकी लगाकर बाहर निकले, उनका शरीर बदल चुका था। वो एक बेहद खूबसूरत स्त्री के रूप में आ चुके थे। ऐसी स्त्री जिसका हर अंग यौवन और खूबसूरती की पराकाष्ठा लिए हुए था। अब तक नारद की स्मरण शक्ति भी कम हो गई। जैसे ही माया का खेल शुरू हुआ, विष्णु जी वहां से अंतर्ध्यान हो गए। उसी समय वहां से तालध्वज नामक राजा गुजरा। राजा ने देखा एक बहुत ही कामुक और सुंदर स्त्री सरोवर के पास खड़ी है। राजा का मन उस सर्वांग सुंदरी स्त्री बने नारद पर मोहित हो गया। राजा ने गजगामिनी स्वरूपा स्त्री के सामने विवाह का प्रस्ताव रखा। नारद जी भी मोहित हो चुके थे, सो दोनों ने विवाह कर लिया। बारह वर्षों के अंतराल में नारद रूपी स्त्री ने पचास बच्चों को जन्म दिया। ये बच्चे कौरवों की तरह उद्दंड और अभिमानी थे। कालांतर में इनका युद्ध पांडवों से हुआ, जिसमें सारे पुत्र मारे गए। इस बात की खबर मिलते ही नारद बहुत दुखी हुए। रो रो कर उनका बुरा हाल हो गया। कई दिनों तक खाना पीना सब छोड़ दिया। फिर एक दिन राजा की सभा में स्वयं विष्णु ब्राह्मण के वेश में आए और ज्ञान दिया कि तुम दोनों पति पत्नी जिस नुकसान को लेकर रो रहे हो वो वास्तव में हुआ ही नहीं, ये सब तो माया का खेल है।
इतना कहकर विष्णु जी ने अपनी माया को समेट लिया। नारद जी तुरंत अपने असली रूप में आ गए। उनको नया ज्ञान मिल चुका था। माया के जाल में फंसे नारद माता और पत्नी का किरदार निभा रहे थे, किंतु सत्य से परिचित होते ही देवर्षि के रूप में वापस आ गए। नारद भगवान विष्णु के समक्ष हाथ जोड़कर नतमस्तक हो गए और फिर नारायण नारायण जपते हुए अपने लोक में वापस आ गए। नारद जयंती के अवसर पर ये थी नारद मुनि से जुड़ी एक कथा। कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए, कथा को सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching guys. जय श्री हरि।